Hello everyone, I am Himanshi. Welcome to Civil Panda audio article. आज हम डिस्कस करेंगे 30 सितंबर के सारे इंपॉर्टेंट Current Affairs के बारे में, साथ ही इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हाल ही में फोमियो किशिदा किस देश के अगले प्राइम मिनिस्टर बने हैं? तो इसका आंसर है जापान। जापान के फोमियो किशिदा अगले प्राइम मिनिस्टर बने हैं दोस्तों। बात करें जापान की तो इसकी कैपिटल है टोक्यो, जो कि होन्शू आइलैंड में स्थित है। करेंसी है जापानीज येन। दुनिया का सबसे पावरफुल कंप्यूटर फुकागो कंप्यूटर जापान ने बनाया है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में जापान फर्स्ट रहा और जबकि इंडिया की रैंक 85 थी। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश के फुटबॉलर रोजर हंट 83 इयर्स की एज में इनकी डेथ हो गई है? तो इसका आंसर है इंग्लैंड। इंग्लैंड के रोजर हंट की डेथ हो गई है दोस्तों। और क्रिकेटर मोइन अली ने टेस्ट मैच से रिटायरमेंट की घोषणा की है, ये भी इंग्लैंड के हैं। तो फुटबॉलर रोजर हंट और क्रिकेटर मोइन अली दोनों का नाम आपको याद आना रहना चाहिए, ये दोनों इंग्लैंड के हैं। अब बात करते हैं इंग्लैंड, जो कि यूनाइटेड किंगडम का पार्ट है। इसमें इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, वेल्स और नॉर्थर्न आयरलैंड शामिल है। इसकी कैपिटल है लंदन, जो कि टेम्स नदी के किनारे है। करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग और प्राइम मिनिस्टर हैं Boris Johnson. 47th G summit 2021 England में आयोजित हुई। इंग्लैंड में ग्रीनविच से प्राइम मेरिडियन लाइन गुजरती है और हर घर में इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन लगाने वाला पहला देश इंग्लैंड ही है। इंग्लिश चैनल की बात करें तो ये यूके और फ्रांस के बीच है दोस्तों। फर्स्ट इंडियन जो इंग्लिश चैनल पार किए थे ये है मिहिर सेन और फर्स्ट इंडियन फीमेल जो इंग्लिश चैनल पार की थी आरती सान्हा। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं इंग्लैंड के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में ग्रीस ने 3 वारशिप खरीदने के लिए किस देश के साथ सिक्योरिटी एग्रीमेंट पर साइन किया है? तो इसका आंसर है फ्रांस। ग्रीस ने फ्रांस के साथ 3 वारशिप खरीदने के लिए सिक्योरिटी एग्रीमेंट को साइन किया है दोस्तों। बात करें फ्रांस की तो इसकी कैपिटल है पेरिस, जो कि सीन नदी के किनारे है। करेंसी है यूरो। इंडिया और फ्रांस के बीच जो मिलिट्री एक्सरसाइज होती है उनके नाम है शक्ति, वरुण और गरुण। फोर्थ वन प्लैनेट समिट 2021 यहीं आयोजित हुई और जीन पियरे एडम, इनका नाम आपको याद रखना है, ये फॉर्मर फुटबॉलर हैं जिनका हाल ही में निधन हो गया है दोस्तों। नेक्स्ट, हाल ही में बाजरे को किस स्टेट की भावांतर भरपाई स्कीम के तहत शामिल किया गया है? तो इसका आंसर है हरियाणा। हरियाणा में बाजरे को भावांतर भरपाई स्कीम के तहत शामिल किया है। भावांतर भरपाई स्कीम में क्रॉप की प्राइस फिक्स कर दी जाती है दोस्तों। साथ ही दोस्तों आपको ये भी याद रखना है कि हरियाणा में समर्पण पोर्टल भी अभी लॉन्च किया गया है।
बात करें हरियाणा की तो इसकी कैपिटल है चंडीगढ़। इसका गठन किया गया था 1 नवंबर 1966 को सरदार हुकुम सिंह पार्लियामेंट्री कमेटी की सिफारिश में। चीफ मिनिस्टर हैं मनोहर लाल खट्टर, गवर्नर हैं बंडारू दत्तात्रेय। हवाई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला पहला राज्य हरियाणा ही है। मेरा पानी मेरी विरासत योजना शुरू करने वाला पहला स्टेट हरियाणा है। सुल्तानपुर नेशनल पार्क और कालेश्वर नेशनल पार्क हरियाणा में है। सूरज कुंड लेक जहाँ पे इंटरनेशनल मेला लगता है दोस्तों, ये हरियाणा में है। और नॉर्थ इंडिया का सबसे बड़ा तितली कंजर्वेटिव पार्क गुरुग्राम हरियाणा में स्थापित किया जाएगा। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं हरियाणा के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में निमाबन आचार्य किस स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली की फर्स्ट वुमेन स्पीकर बनी है दोस्तों? तो इनका ये बनी है गुजरात की। निमाबन आचार्य गुजरात स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली की फर्स्ट वुमेन स्पीकर बनी है। इनका नाम आपको याद रखना है दोस्तों। बात करें गुजरात की तो इसकी कैपिटल है गांधीनगर। चीफ मिनिस्टर है भूपेंद्र पटेल और गवर्नर है श्री आचार्य देवव्रत। अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर बोला जाता है दोस्तों। उकाई डैम जो कि तापी रिवर में है, ये गुजरात में उपस्थित है। गुजरात हाई कोर्ट में सबसे पहले अदालती कार्यवाही की लाइव स्ट्रीमिंग की गई है। इन्वेस्टर समिट 2021 यहीं आयोजित किया गया था और वतन प्रेम योजना गुजरात में ही लॉन्च की गई है। और दुनिया का सबसे बड़ा जिंक स्मेल्टर प्रोजेक्ट गुजरात में ही लगाया गया है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं गुजरात के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने मिड डे मील स्कीम का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका नाम है PM Poshan scheme. Central government ने मिड डे मील स्कीम का नाम बदलकर पीएम पोषण स्कीम कर दिया गया है दोस्तों। इंपॉर्टेंट है, आपको नाम याद रखना है। मिड डे मील की शुरुआत की गई थी 1995 से। नेक्स्ट, हाल ही में नाबार्ड ने किस राज्य में याक पालन के लिए लोन स्कीम की मंजूरी दी है? तो इसका आंसर है अरुणाचल प्रदेश। नाबार्ड ने अरुणाचल प्रदेश में याक पालन के लिए लोन स्कीम की मंजूरी दी है। बात करें अरुणाचल प्रदेश की तो इसकी कैपिटल है ईटानगर, गवर्नर है बीडी मिश्रा, चीफ मिनिस्टर है प्रेमा खांडू और नीशी ट्राइब्स अरुणाचल प्रदेश से रिलेटेड है दोस्तों, इसका नाम आपको याद रखना है। आत्मनिर्भर कृषि योजना अरुणाचल प्रदेश में स्टार्ट हुई है और रोडोडेंड्रॉन पार्क, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है दोस्तों एग्जाम में, ये अरुणाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट, हाल ही में किसे global life time achievement award 2021 दिया गया है? तो इनका नाम है दिनेश सहारा। दिनेश सहारा को global life time achievement award 2021 से सम्मानित किया गया है दोस्तों।
नेक्स्ट, हाल ही में किस स्टेट की जुडिमा राइस वाइन को जीआई टैग मिला है? तो इसका आंसर है आसाम। आसाम की जुडिमा राइस वाइन को जीआई टैग मिला है। साथ ही दोस्तों आपको ये भी याद रखना है, राजस्थान की सोजत मेहंदी को भी अभी जीआई टैग मिला है। नेक्स्ट हम बात करेंगे हाल ही में आईसीआईसीआई बैंक ने ओवरड्राफ्ट सर्विस की पेशकश के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो इसका आंसर है अमेजन इंडिया। अमेजन इंडिया के साथ आईसीआईसीआई बैंक ने ओवरड्राफ्ट सर्विस की पेशकश की है। नेक्स्ट, किस देश ने हाइपरसोनिक मिसाइल का टेस्ट किया है? तो इसका आंसर है नॉर्थ कोरिया। नॉर्थ कोरिया ने हाइपरसोनिक मिसाइल का टेस्ट किया है। इसका नाम है वॉनशोक 8। वॉनशोक 8 नाम से ये हाइपरसोनिक मिसाइल है दोस्तों, इसका नॉर्थ कोरिया ने टेस्ट किया है। बात करें नॉर्थ कोरिया की तो इसकी कैपिटल है प्योंगयांग, करेंसी है North Korean won. North Korea के डिक्टेटर का नाम है किम जॉन यून। और नॉर्थ कोरिया में विश्व का सबसे बड़ा फुटबॉल स्टेडियम है रुनग्राडो फुटबॉल स्टेडियम, इसका नाम भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में वर्ल्ड हार्ट डे कब मनाया गया? तो इसका आंसर है 29 सितंबर। 29 सितंबर को वर्ल्ड हार्ट डे मनाया गया है दोस्तों। इसकी थीम है यूज हार्ट टू कनेक्ट। अब बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश Current Affairs की। तो हाल ही में 100% कोविड वैक्सीनेटेड देश की पहली कैपिटल कौन बन गई है? तो इसका आंसर है भोपाल। भोपाल जो कि मध्य प्रदेश की कैपिटल है, ये 100% कोविड वैक्सीनेटेड कैपिटल बन गई है दोस्तों। इसका नाम आपको याद रखना है। और 100% कोविड वैक्सीनेटेड सिटी पहली कौन सी थी? तो वो थी इंदौर। और 100% कोविड वैक्सीनेटेड गांव कौन सा है? तो ये है वियान गांव जो कि जम्मू कश्मीर में है। और 100% कोविड वैक्सीनेटेड यूनियन टेरिटरी कौन सा है? तो वो है लद्दाख। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट, अब बात कर लेते हैं भोपाल के बारे में। तो भोपाल जिसे परमार राजा भोज ने भोजपाल के नाम से बसाया था, भोपाल को झीलों की नगरी भी बोला जाता है। भोपाल 5 पहाड़ियों से घिरा है जिनका नाम है श्यामला, कटारा, अरेरा, ईदगाह और टीटी नगर। 1972 में भोपाल को सीहोर की तहसील से अलग कर डिस्ट्रिक्ट बनाया गया था। मध्य प्रदेश का पहला सल रिच ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर प्लांट भोपाल में लगाया गया और एशिया की सबसे बड़ी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भोपाल में है। अचारपुरा इंडस्ट्रियल एरिया जहाँ पे टेक्सटाइल पार्क का बनने की घोषणा की गई है, ये भोपाल में ही है। और भारत का पहला मल्टी स्किल पार्क भोपाल में ही स्थापित किया गया जो कि एशियन डेवलपमेंट बैंक की मदद से बनाया जा रहा है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं। तो ये था आज का डिस्कशन दोस्तों, I hope आप लोग को पसंद आया होगा। आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस स्टेट की जुडिमा राइस वाइन को जीआई टैग मिला है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ऑडियो आर्टिकल पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट एंड शेयर करें।